हलो फ्रेंड्स वेलकम टू दे एक्जाम हैकर योटूब चैनल दोस्तो आज किस वीडियो लेक्चेर में हम लोग यहां पे क्लासिफिकेशन एंड डिस्टिबिशन अप स्वाइल्स इस टॉपिक को हम लोग यहां पे i.e. डिसकस करने वाले हैं और विस्ट य बात है हम वर्डUT की बात करेंगे यहीं हमारी कि सवाइल है उसको क्लासिफाइए कैसे करेंगे और कहां कहां पर डिस्टिबुटेड है किस टाइप की सवाइल उसको हम लोग आज किस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो चलो दोस्तो आज का video हम लोग start करते हैं दोस्तो वीडियो की start करने असे परले UPSC दोरह previous year में कुछ question पूछे गया है उसको देख लेते हैं इस topics related जैसे 1992 में पूछा गया था the present classification of soil of the world give their economic significance 15 पूछा है classify soil based on the journal distribution and describe the characteristic of the pedals ठीक है 2015 में पूछा गया है तो दोस्तो आज की इस वीडियो डिस्क्स करने बाद आई होप इन दोनों क्रिशन को आप यहां पर आंसर कर पाऊगे क्या है दोस्तों जैसे इंडिया की बात करें इंडिया में हम लोग ने स्वाइल को पर्षिया पाओगे कहां कहां पर जैसे इंडिया में देख लो इंडिया में बहुत टाइप के स्वाइल पायाते हैं वैसे इदि पूरे वर्ल्ड की बात करोगो ते श्टडी हमारी कलर की हिसाब से करना बहुत ही मुस्किल हो जाएगा उसको कटेग्राइज करना ठीक है यदि आप टेक ठीक हिसाब से वह हमारी बहुत जाएदा डिपकल्ट हो जाएगा study करना तो इसलिए वाल्ड की जो स्वाइल है उसको study करने के लिए एक जीग्राफर मारबट हुए थे उन्होंने वर्ल्ट की स्वाइल को classify किया था और classify करने का जो basis था वो geographical basis में यानि कि जो हमारे relationship होती है climate, vegetation और स्वाइल मारवट ने बोला कि climate, vegetation और स्वाइल तीनों एक दूसरे से related है यानि कि आप ऐसे diagram बना सते हो हमारे climate हो गई, vegetation हो गई और स्वाइल हो गई क्योंकि जो swallow होती है vegetation को भी effect करती है और vegetation भी swallow effect करती है क्यूंकि swirl अच्छे होंगे तो vegetation की growth भी अच्छे होंगी और vegetation अच्छे होंगे तो हमारी humanous की content相辉ँ में जाएगा, civil के भी growth अच्छे होंगे in microorganism as usual में बढ़ेंगे ठीक है और climate में climate भी soil और vegetation दोनों को एफेक्ट करता है क्योंकि climate यदि मालो harsh climate है या अच्छी बारिस नहीं हो रही है temperature बहुत ज्यादा है तो हमारी soil और vegetation दोनों ही एफेक्ट होंगे जैसे मालो temperature बहुत ज्यादा है heavy rainfall भी है तो हमारी laterite soil की development होती है temperature बहुत ज्यादा है rainfall हमारी नहीं है तो हमारे desert soil की development होती है वहाँ पर vegetation अलग होंगे तो पुल मिला के मारवट ने जो जिगोराफों मारवट थे उन्होंने बोला था climate और soil vegetation तीनों में strong relation होती है और तीनों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे world की जो soil है उसको हम categorize करना चाहिए तो इसके हिसाब से world की जो soil है उसको तीन category ने divide किया था पहला journal soil group यानि कि एक group है इसमें भी बहुत सारे soil types है journal soil group है, intra-journal soil group है और agonal soil group है तो world की soil को तीन group में यहाँ पर मारवट जिगराफर थे उन्होंने divide किया था journal soil group की बात करते है तो journal soil group में इन्होंने बोला कि जो soil होती है एक जोंस में मिलते है जोंस का मतला बहुत ही extensive जो area होती है उसमें पाय जाती है world में और journal soil की दूसरी property होती है कि soil जो हमारी soil की जो profile है वो will developed होती है ठीक है soil profile हम लोग नेश्ट वीडियो में cover करेंगे लेकिए soil profile का symbol मतलब यहां पर है कि soil में different जो horizon है उसका clear cut demarcation होती थी यानि कि हमारी o layer होंगी फिर a layer होंगी बी layer होंगी इस तरह से clear cut demarcation होती है soil will profile developed होती है उस type की soil को हम करते है soil journal soil group ठीक है इसकी distribution हम लोग भी देखेंगे फिर हमारी दूसरी category है intra-journal soil group intra-journal soil group का मतलब है कि बहुत ज़्यादा large extensive area नहीं पाया आते हैं जो jones है दो jones के बीच में हैं मिलते हैं और यह हमारी local climate पे ज्यादा effect होती है और journal soil group में हमारी major climate होती है climate classification जो world के हम लोग इस्टेडी किया है उससे आप relate कर सकते हो journal soil group में लेकि intra-journal soil group में कुछ local जो climatic condition होती है उससे वहाँ पे soil develop होती है और उधनी ज्यादा large extensive area नहीं होती है sorry intra-journal soil group में semi-matured होती है यानि कि जो soil के profile होती है वह बहुत ज्यादा developed नहीं होती है यानि कि internal developed होती है आप बोल सकते हो regional soil group में कि अब बात करोगे तो यह totally local climate में depend होती है जैसे aluvial soil होती है वो river valleys में मिलते है और इनकी जो soil profile होती है वो हमारी developed नहीं होती है ठीक है तो list developed soil profile होती है soil profile में different जो horizon है उसको आप यहाँ पर categorize नहीं कर सकते है regional soil group में तो इस तरह से world की soil को तीन category में divide किया जा सकता है journal soil group इंट्रा journal soil group और regional soil group अब दोस्तों इसको हम लोग detail में study कर लेते हैं journal soil group को की distribution को तो distribution के आप बात करो तो clearly आप इसको climate से relate कर सकते है journal soil group का जैसे मालो यह world है sorry earth है ठीक है यह world है जो भी समझ लो तो यह हमारी equator है equator के आज पास आप देखोगे तो हमारी soil group जो हमारी develop होती है वो हमारी laterite soil होती है ठीक है और इसके उपर आप जाओगे तो हमारी desert soil develop होती है यह भी हमारी एक journal category है इसके उपर आप जाओगे तो हमारी Mediterranean जो हमारी climate है वहाँ पर स्वाइल डेवलप होती है इसके उपर जाओगे तो different जो हमारी जो हमारी temperate grassland है वहाँ पे अलग soil develop होंगी फिर हमारी tag of forest है वहाँ पे अलग soil develop होंगी तीस तरह से journal जो soil group होती है दुनों hemisphere में पाया जाते हैं और equator से उपर जाने पे हमारी distributed होती है तो इसी को यहाँ पे journal soil group में अलग लग यहाँ पे जो sub category है soil की जो हमारी equator के आसपास मिलेंगी उसके पर digit soil हमारी मिलेंगी digit जो हमारी region है नदर हमें से भी बात करें उसके उपर आप जाओगे chestnut soil मिलेंगी chestnut soil हमारी Mediterranean region में मिलती है और उसके उपर आप जाओगे तो cherno gem soil मिलेंगी cherno gem soil हमारी पेरेरी जो grassland है steppi जो grassland है वहाँ पर मिलेंगी उसके उपर आप जाओगे नदर हमें से भी मिलती है तो इस तरह से हमारी जोर्नल स्वाइल को sub-categorize हम कर सकते है तो दोस्तों यहाँ पर एके करके इसको detail में study कर लेते हैं लेटराइट स्वाइल की क्या प्रपार्टी होती है तो लेटराइट स्वाइल जैसा कि हम दो देखे equatorial region मिलते हैं जहाँ पर high precipitation high rainfall होती है sorry high rainfall और high temperature होती है low latitude में जो forested area है वहाँ पर यानि tropical area में भी subtropical area में भी जहाँ पर forested area है sufficient rainfall मिलती है वहाँ पर मिलती है जैसे इंडिया में भी आप देखेते हो जहाँ पर 400 cm के आसपस rainfall होती है वहाँ पर lateral soil का development होता है और lateral soil की जो खासियत है वहाँ पर leaching process से बनती है leaching process में क्या होती है जैसे soil की profile होती है soil की profile में जो एकी जो minerals होते हैं वह dissolve होके water में क्योंकि बारिस बहुत जाद होती है तो एह horizon की जो minerals है वह dissolve होके water में water के साथ-साथ water और mineral दोनों ही leach कर जाते हैं नीचे चले जाते हैं B horizon में ठीक है तो lateral soil में जो B horizon होती है नहीं lower soil की profile होती है वह ज्यादा fertile होती है इसलिए lateral soil में बड़े trees यहाँ ज्यादा well developed होते हैं और यहाँ पर grassland या छोटे trees होते हैं उसका absence होता है हमारे lateral soil में ठीक है तो lateral soil leaching process से या eluviation process भी बलते हैं इसके थूरू यहाँ पर development होती है अब top soil में यहाँ पर coarse grain होता है fewer nutrients होते हैं, less humus होता है less humus का मतलब यहाँ पर back transition process भी ज्यादा होती है और global distribution की बात करें तो Amazon Basis में पायाता है Congo Basin African पायाता है, Indonesia में, Malaysia में और South East Asian country से इंडिया में भी थोड़ा भूत मिलता है lateral soil तो इसका distribution आप यहाँ पर देख सकते हैं अब चलते हैं दोस्तों, दूसरी हमारी स्वाइल है desert soil जैसा कि नाम से पता है, desert area में जहाँ पर precipitation कम होंगी और temperature ज्यादा होंगी तो वहाँ पर जो जो हमारी process होंगी वो हमारी calcification जो process के तुरू हमारी desert soil के development होती है और हमारी Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn के around आपको देखने को मिलेंगी और हमारी core screen होती है, sandy soil होती है यह हमारी minerals से rich होती है, लेकि humus नहीं होती है यदि इसमें irrigation की सुब्दा उबलब्त करा दे जाए तो बहुत ही fertile होती है, minerals से rich होती है, हमारी digit soil लेकि यहाँ पर vegetation के लिए suitable नहीं होती है क्योंकि मुएसर की कमी होती है, humus की कमी होती है अब इसकी distribution की बात करोगे, तो सहरा digit अफरीका में और South West Asia में Arabian Peninsula जो है, वह हमारी digit एरिया वहाँ मिलती है इंडिया में भी 3rd digit में मिलती है सुनरन मोजांबे जो digit है North अफरीका पर वहाँ मिलती है अठाकामा डिजट South अमेरिका में मिलती है कालाहरी डिजट South अफरीका में मिलती है और West Australian डिजट तो जहां जहां पर डिजट है, वहां पर हमारी डिजट स्वाइल देखने को मिलती है तो इसका भी आप map पर locate कर सकते हूं, यहां पर map में मैंने सून ही किया है बट आप इसली इसको आप locate कर सकते हैं जोस्तो तिसरी जो हमारी जोर्नल स्वाइल की कटेगरी है चेश्टनर्स वाइल चेश्टनर्स वाइल में यहां पर देखे तो Mediterranean Sea के एराउंड मिलती है सदर्मोस्ट जो पार्ट है आस्टेलिया का, आस्टेलिया के सदर्मोस्ट पार्ष्ट है वहाँ भी चेश्टनर्स स्वाइल का development होता है यह famous हमारी होती है स्वाइल, citrus जो fruits हैं उसको support करती है और wide range of vegetation यहां पर growth पाय जाती है बहुत ज़्यदा fertile होती है plantation crop के लिए ठीक है तो हमारी चेश्टनर्स स्वाइल की इसकी जो स्वाइल परफाइल है वह भी हमारी well developed देखने को मिलती है दुसरी अगली जो केटेगरी है journal स्वाइल का वह हमारी चेनुजम स्वाइल चेनुजम स्वाइल आपको डार्क कलर के देखने को मिलेंगे यह हमारी temperate जो grassland है वो थेमिसीवर में है ठीक है यहां पर semi-arid बहुत ज़्यादा बारिश मनी होती है semi-arid होती है वहाँ पायाते है जैसे pampas grassland हमारी अर्जेनितना में है वहाँ प मिलेंगे weld जो temperate grassland है हमारी south अपरिका में वहाँ मिलेंगे prairie जो grassland है central north अमरिका में वहाँ मिलेंगे steppy जो grassland है central eurasia में वहाँ मिलेंगे और dawns जो हमारी temperate grassland है आस्ष्रलिया में वहाँ पे आपको चेनुजम स्वाइल देखने को मिलते हैं यह हमारी minerals और humus दोनों ही रिच होती हैं upper soil ज्यादा fertile होती। ठीक है lower जो होरिजन होती है वह हमारी ज्यादा fertile होती है lower होरिजन से ज्यादा fertile हमारी upper soil होती है जैसे soil profile के बात करेंगे तो A horizon ज्यादा profile fertile होती है इस olant became to B origin जिससे कि यहां पर grasses जो होती हैं ज्यादा suitable होते हैं यानि grasses का growth या crop का growth यहां अच्छा कासा होगा क्योंकि जो अपर हर जाने हैं वहां से mineral यह मिल जाते हैं लेकिन जो plantation होते हैं बड़े-बड़े trees होते हैं उसके लिए suitable नहीं होते हैं क्योंकि हमारी जो lower origin की नदर्न में अब जाओगे तो tiger soil मिलेंगे यह हमारी potijol soil भी इसको बोलते हैं light color potijol soil भी बोलते हैं क्योंकि थोड़ा acidic होता है यहां पर coniferous forest मिलते हैं उसके leaf से generally humus गेन करते हैं और लेकिन humus भी होता है क्योंकि coniferous forest होते हैं वह हमारी leaf को generally shade नहीं करते हैं क्योंकि बहुत जादा ठंडी होती है तो यहां पर leaf को shade नहीं करते हैं गिराते नहीं है इसलिए यहां पर आप बोल सकते हैं humus की blackness होती है और यहां पर जो भी जो tiger forest है उनकी जो leaves आती भी है तो यहां पर bacterial growth अच्छे स पर कम होती है तो low decomposition होने के चलते हैं हमस की content कम होती है तैगाउस वाइल में और यह टैगाउस वाइल अगरी कल्चर के लिए सुटेबल नहीं होती है लेकिन बड़े plants होते हैं यहां पर forest के रूप में यहां पर growth करते हैं लेकिन agriculture के लिए टैगाउस वाल हमारी सुटेबल सबसे नहीं होती है दोस्तों टूंडर स्वाइल सबसे नहीं मुष्ट में आप यहां पर लेंड इस लेटिट पर नहीं पाया जाते हैं और नहीं आप देखो कि इसका डिश्टिबिशन ता अलास्का कैनेडा ग्रीन लेंड फिन लेंड नहीं जो साइबेरिया है यह हमारी यहां पर मिलते हैं और तेंद्र सिज्टन में यह म में डेंड अएस से कभर हो आता है यहां सुपर्ट करते हैं कि हमारी तुंडरा स्वाइल की डिस्रिप्रियशन इब देख सकते हो यह हमारी जूनल विल की कटेग्री होती अब दुस्तों तो यहां मारी इंत्राइड लेकरिश्नाे सब्सीक्राइब 3 प्रनीर मोर्फरिक एंट्राइडंट लो मोरफ़ोरिक सब्सक्राइब होलो मॉर्फोरिक में saline soil भी बोलते हैं उसको क्योंकि coastal region में जहां पर हमारी बोलें जिसानी स्वाइल में इस प्रसेस यहां पर जिसे कच्छे एरिया में गुजराती एरिया में आप देखो कच्छे एरिया में बनती है साउथ आफ्रीका में में हैलो मोर्फोरिक स्वाइल या सेलाइन स्वाइल यहां पर डेवलप होती है फिर हमारा हाइड्रो मॉर्फोर्फिक स्वाइल होती है जो पीटी स्वाइल बोलते हैं यह स्वेंप अरिया में हमारी डेवलप होती है जिससे कि इंडिया माम देखो के तराई रेजन में यहां पर स्वेंप स्वाल जो कल्सिम होते हنا हो अपर लेयर में आ जाते हैं। वहा vors मिलता है। यह हमारीा सवाने में आपको डेखने मिले मैं, यह तिन सब केटेग्री होती। इंत्रा-ईनल स्वाल की, पहला सवाने मिले दूसरा मारी मार्सी जो एरिया वहां में तीसरा मारी जो कोस्टल एरिया में आपको देखने भी लेंगे सलाइन सवाइल के रुप में यह होगी इंट्राजोनल शोइल अब दोस्तों तीसरी आप स्वाइल पिरफाइल आप बोल से थो डेवलप्ट नहीं होती है और तोटली आप बोड़ सेकते हो कि लोकल जो climate है उस पर dependent करते होती है ठीक है तो मेंचे जो climate factors है soil formation का लोकल जो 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 आपके condition होती है उस पर dependent करती है और यह जो regional soil है relative anger होती है इसकी soil profile उतने ज्यादे डेबलप नहीं होती है जैसे कि सबसे अच्छा आप देखो कि इस्टन North अमेरिका में भी आपको देखते हैं इस्टन-North अमेरिका में भी आपको देखने म苟ेंगे चैना में भी बहुत सारी रिभर्स also अपको इस्टन चैना में हमारी its ऑध एसिया में इसके लाउट है मिलेशिया में इसक्रेफ यहां पर यहां dentist वाई गफो हाइं, इसके लाउट्व राहिस्ट वाईल مीञिमें stand domain. इस जनरल ही आप देखो की जो प्लेटू है वहां पर देखने में हिमालेयन रिजन में हमारी लीठो स्वाइल लेखने में हMother वेदरिंग्वोक्ष होकर जो फेल फॉल बनते हैं वहारी लीठो स्वाइल होते हैं तो आपको प्ले 58 िबुतिर प्ले पॉल्लो मॉर्फिक जो स्वाइल होते हैं, सलाइन स्वाइल होते हैं, जो कोस्ट लाइन यह मिलते हैं, यह हमारी इंट्राजोनल स्वाइल के कटेगरी में आते हैं और jungle s ответ category में तुण्ड रहा गए टयगा हो गए चेन नु जयम हो गए चेशन अटal सवाईल वह गए डिजर्ट वाईल होगि है लेट्रैड सवाईल हो गए और और बहला विल्ड की जो स्वाईल की बात करें speaking तो तीन कटेगरी में डिवाइट किया गया है जूनल स्वाइल, इंट्राजूनल और एजूनल स्वाइल तो यह हमारा हुआज दोस्तो मारवट जो हमारी जूगराफर थे उन्होंने वर्ल्ड की जो स्वाइल है उसको कटेगराज किया और उनका डिस्ट्रिक्शन भी हम लोग आज किस वीडियो में डिस्स किये तो आज के लिए वसनाई दोस्तो आई होप जो हम लोग डिस्स किये हैं आपको यहाँ पर समझ भाया होँगे तो थेंक्यू पर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक साथ